Hello everyone, good morning, welcome back to my YouTube channel Monaveer lifestyle. So guys, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि Bangles ke set कैसे बनाते हैं, कौन-कौन से कलर कॉम्बिनेशन इस टाइम चल रहे हैं और आप लोग बैंगल के set बनाकर ज़्यादा प्रॉफिट कैसे कमा सकते हैं, वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो को आप लोग पूरा एंड तक ज़रूर देखिए। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट करते हैं।
सो गाइज़, ये जो कड़े हैं ये set बनाने के लिए स्पेशली यूज़ किए जाते हैं। तो मैं आपको दिखा दूं ये किस तरह के कड़े हैं। तो ये जो कड़े हैं इसमें मेरे पास कई सारे डिज़ाइन थे, बट अब ये डिज़ाइन रह गया है। इसमें मिरर वर्क है और ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है जब हम इसका set बनाते हैं। और जो बने बनाए set भी मिलते हैं होलसेल, होलसेल शॉप से, वो भी इसी तरह के कड़ों का यूज़ करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये वाली जो डब्बी है ये दो दर्जन की डब्बी है और साठ रुपये की मैं सेल करती हूँ। और इसमें वेलवेट की चूड़ी है, आप देख सकते हैं ये वेलवेट की चूड़ी जो है इस टाइम बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। हर एक कलर में लोग मांगते हैं वेलवेट की चूड़ी, क्योंकि वेलवेट की चूड़ी है और इसमें प्लेन होती है बिल्कुल। और इसमें अगर हम कड़े लगाकर इसका set बनाते हैं तो ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। तो आप देख सकते हैं ये जो कड़े हैं ये मैं अस्सी रुपये के सेल करती हूँ चार, और ये जो चूड़ी है ये मैं सेल करती हूँ साठ रुपये की डब्बी दो दर्जन। तो क्या होता है कि अगर हम इस तरह से कड़ों का set बना लेते हैं चूड़ी लगाकर, तो इसका हम बीस तीस रुपये एक्स्ट्रा भी प्रॉफिट कमा सकते हैं अगर हम set बनाकर रख लेते हैं। तो इस तरह से मैं अब दोन, दोनों हाथों का set आपको बनाकर दिखाऊंगी कि ये कितना ज़्यादा सुंदर लगता है। तो अब मैंने इस तरह से एक दर्जन चूड़ी ले ली है और इसके आगे पीछे मैंने कड़े लगा लिए हैं और इसी तरह मैंने दूसरे का भी इसी तरह बना लिया है set. तो आप देख सकते हैं कि ये कितना सुंदर set बनकर तैयार हुआ है। चूड़ा जो होता है ना वो भी इसी तरह से set बनाकर वो पैकिंग करके रखते हैं तो वो और भी ज़्यादा सुंदर लगता है। तो अगर आपके पास टाइम है, आप ये set बना सकते हैं दुकान में बैठ के, तो इस तरह से आप बना सकते हैं और बहुत अच्छा मार्जिन आप ले सकते हैं कस्टमर से। तो अभी ये नॉर्मल इस तरह से चूड़ी लग रही थी, बट ये कड़े लगाने के बाद ये कितनी ज़्यादा सुंदर हो गई। तो आपको मैं एक और अलग तरीके से बनाकर दिखाती हूँ। तो जैसे कि ये चार चार चूड़ियाँ मैंने ले ली है और बीच बीच में मैंने इस तरह से कड़े लगा दिए हैं। तो आप इसका डिज़ाइन देखिए, ये भी कितना ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो ये देखिए कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। आप अगर ऑनलाइन भी देखेंगे ना, पिंटरेस्ट पर, गूगल पर, तो इस तरह के set आपको देखने के मिल जाएंगे। और ऑनलाइन अगर शॉपिंग करते हैं तो इस तरह के set आपने देखे ही होंगे ऑलरेडी। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मैचिंग क्या चल रहा है इस टाइम। जैसे साड़ी है, सूट है, ग्रीन रेड का कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा चल रहा है इस टाइम पे। तो इस तरह से आप ग्रीन और रेड को मिक्स करके set बना सकते हो और इस तरह से कड़े लगा सकते हो साइड में। तो इसका भी लुक आप देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है, क्योंकि आप लोग पूछते हो कि क्या कौन सा कलर चल रहा है, कौन सी कलर की चूड़ी लाएं, तो मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि आप मार्केट में देखिए कौन कौन से कलर के कपड़े सेल हो रहे हैं। सबसे ज़्यादा जो सेल होने वाले कपड़े हैं वो आजकल वाइन शेड, रेडियम शेड और ये जो है कॉम्बिनेशन, इस कॉम्बिनेशन में सूट साड़ी बहुत ज़्यादा सेल हो रही है। आप देख सकते हैं येलो और ग्रीन का कॉम्बिनेशन कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। और जिस तरह के कपड़े मार्केट में सेल हो रहे हैं उसी तरह की Bangles अगर आप शॉप में रखेंगे तो आपकी सेल बहुत अच्छी होगी। तो इस तरह से मैंने set बना लिया है। और ये वाला जो मैं set आपको बनाकर दिखा रही हूँ, ये इसको बोलते हैं रेनबो set. और ये आपको गूगल पर ऑनलाइन हर जगह आपको देखने को मिल जाएगा। ये वाला set बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। मैंने रेड, येलो और ग्रीन का कॉम्बिनेशन रखा है जो कि बहुत सुंदर लग रहा है। और अगर आप चाहते हैं तो गूगल पर सर्च कर सकते हैं कलर कॉम्बिनेशंस, तो आपको बहुत सारे कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाएंगे और आपको हेल्प मिल जाएगी। आप उसकी हेल्प से आप अच्छे-अच्छे कलर कॉम्बिनेशन देखकर अच्छे-अच्छे set बना सकते हैं Bangles के। तो मैं आपको डाल के दिखाती हूँ कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है ये पहनने के बाद। और ये वाली जो चूड़ी है इसमें सूट में भी इस तरह के कॉम्बिनेशन देखने को मिलेंगे आपको, साड़ी में भी इस तरह के। और ये जो रेडियम कलर है मेरी शॉप में सबसे ज़्यादा सेल हुआ, वाइन कलर जो है सबसे ज़्यादा, और ये जो मर्जेंटा कलर है ये बहुत ज़्यादा सेल हुआ है वेलवेट में, क्योंकि ये जो कलर हैं इन इन कलर्स की ड्रेसेस बहुत ज़्यादा इस टाइम पर चल रही हैं। तो वैसे ही चूड़ियाँ भी लोग मांगते हैं जैसी ड्रेसेस होती है। तो आप ये देख सकते हैं जो कांच वाली चूड़ी है फैंसी में होती है, इसमें आप गोल्डन कलर ज़रूर रखिए। गोल्डन कलर set बनाने के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, तो गोल्डन कलर की चूड़ियाँ आप ज़रूर रखिए अपनी शॉप में। तो इस तरह से आप set बनाकर सेल कर सकते हैं, अलग से पैक कर सकते हैं पॉलीथीन में, जिससे कि बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और अच्छे से आप ये देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। इस तरह के आप अगर set बना लेंगे तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट आप कमा सकते हैं अपनी शॉप से। और ये जो कड़े हैं रेड, मेहरून, गोल्डन, इस तरह के कड़े आप अपनी शॉप में रखिए। कई लोग इस तरह के कड़े भी लगाकर चूड़ियाँ चूड़ियों का set बनवाते हैं, तो ये कड़े आप ज़रूर रखिए। जरकन में होते हैं ये, बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं। और ये मेहरून मैं आपको दिखा रही हूँ, मेहरून में भी रखिए, रेड में भी रखिए, गोल्डन में भी रखिए। और इस तरह से जो छः वाले आते हैं, ये छः कड़े होते हैं इसमें, ये भी आप रखिए, इसका बहुत ज़्यादा डिमांड होती है। तो इस तरह से आप set बना सकते हैं और ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं।
सो गाइज, आज की वीडियो से अगर आप लोगों को थोड़ी बहुत भी हेल्प मिली हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आप सभी तक मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एवरीवन।